अश्कों के कैलेंडर को हटा क्यों नहीं देते? अरे तहरीर उदासी को मिटा क्यों नहीं देते? बस्ती मगर सुनती नहीं आवाज़ तुम्हारी, बस्ती मगर सुनती नहीं आवाज़ तुम्हारी, अरे जंगल में खड़े होके सदा क्यों नहीं देते? हम खाना बदोशों का, हम खाना बदोशों का न घर है न ठिकाना, मत पूछो। हम खाना बदोशों का न घर है न ठिकाना, मत पूछो कि हम घर का पता क्यों नहीं देते। भूचाल की धमकी का अगर डगर है तो लोगों, भूचाल की धमकी का अगर डर है तो लोगों, इन कच्चे मकानों को गिरा क्यों नहीं देते। हर शय का तुम्हें रूप नजर आता है काला, हर शय का तुम्हें रूप नजर आता है काला, अरे आंखों से स्याह चश्मा हटा क्यों नहीं देते। आवारा बवंडर की तरह भटकोगे कब तक, आवारा बवंडर की तरह भटकोगे कब तक, बहके हुए कदमों को दिशा क्यों नहीं देते। वो पेड़ जो षड्यंत्र करे, वो पेड़ जो षड्यंत्र करे धूप से मिलकर, उस पेड़ को तुम जड़ से गिरा क्यों नहीं देते। बच्चों, ये अमर पंक्तियां हैं हिंदी के बहुआयामी व्यक्तित्व, बहुआयामी रचनाकार ज्ञान प्रकाश विवेक की। ज्ञान प्रकाश विवेक हिंदी साहित्य जगत के आठवें दशक के बहुचर्चित लोकप्रिय रचनाकार हैं। आपका जन्म 30 जनवरी 1948 को हरियाणा के बहादुरगंज में हुआ। ज्ञान प्रकाश विवेक बचपन से ही बहुत कुशाग्र बुद्धि के थे। साहित्य की अनेक विधाओं में सृजन कर कीर्तिमान स्थापित किया है। आप उच्च कोटि के कथाकार, गजलगो और कवि के रूप में विख्यात हैं। उन्होंने अनेक विधाओं में सृजन किया है, जैसे कहानी संकलन। कहानी संकलन है उनका अलग अलग दिशाएं। दूसरा है शहर गवाह है, जोसफ चला गया, पिताजी चुप रहते हैं, 21 कहानियाँ, शिकारगाह, सेवा नगर कहाँ है, उसकी जमीन, मुसाफिर खाना। इस तरह से इनके नौ कथा संकलन हैं और गजल संग्रहों में सर्वाधिक जो प्रसिद्ध है धूप के हस्ताक्षर, आंखों में आसमान, इस मुश्किल वक्त में। इन्होंने अनेक औपन्यासिक कृतियां भी दी हैं जो हिंदी संसार में बड़े आदर के साथ पढ़े जाते हैं, जैसे गली नंबर तेरह, अस्तित्व, दिल्ली दरवाज़ा और आलोचना के क्षेत्र में हिंदी गजल की विकास यात्रा सर्वाधिक प्रसिद्ध हुई है। आपकी साहित्यिक सेवा, रचना धर्मिता को देखते हुए अनेक अलंकरणों से अलंकृत किया गया है। आपको हरियाणा साहित्य अकादमी से तीन बार पुरस्कृत एवं सम्मानित किया गया। राजस्थान पत्रिका द्वारा सर्वश्रेष्ठ कथा सम्मान से आप नवाजे गए। जहां तक भाषा का प्रश्न है, ज्ञान प्रकाश विवेक की भाषा में जहां एक ओर सहजता और बोधगम्यता है, वहीं दूसरी ओर गंभीरता भी है। संवेदनशीलता और भावुकता इनकी कहानियों का प्राण है। आपकी कहानियों में सामाजिक यथार्थ के दर्शन होते हैं। बेजोड़ शिल्प नवीन प्रतीकों व बिंब के माध्यम से अपनी बात कहने में ज्ञान प्रकाश विवेक जी दक्ष हैं। बहुआयामी प्रतिभा के धनी ज्ञान प्रकाश विवेक दुष्यंत कुमार के बाद हिंदी गजल में अपनी एक अलग पहचान बनाए हुए हैं। हिंदी साहित्य आकाश में देदीप्यमान नक्षत्र की तरह अपना आलोक विकीर्ण कर रहे हैं। बच्चों, आपके पाठ्यक्रम में श्री ज्ञान प्रकाश विवेक की लघुकथा जेबकतरा है। जेबकतरा लघु कथा है। आपने कहानी, निबंध, नाटक इन सब के बारे में जानकारी प्राप्त की है। लघु कथा पर चर्चा कर लेना परमावश्यक है कि लघु कथा क्या है, इसके तत्व कौन-कौन से हैं, कहानी और लघु कहानी अर्थात लघु कथा में क्या अंतर है। जहां तक लघु कथा का प्रश्न है बच्चों, लघु कथा छोटी कहानी का अति संक्षिप्त रूप है। शाब्दिक अर्थ की दृष्टि से लघु कथा और छोटी कहानी दोनों एक ही साहित्य रूप का बोध कराती है।
लघु कथा एक साथ लघु भी है और कथा भी। लघु कथा में कथानक की लघुता के माध्यम से कथ्य को धारदार रूप में पाठक तक पहुंचाना होता है। डॉक्टर अंजलि शर्मा ने अपने शोध ग्रंथ में कहा है कि लघु कथा एक साहित्यिक विधा है जो मनुष्य के आंतरिक बौद्धिक विकास से जुड़ी हुई है। आज के भोगे हुए क्षणों की अभिव्यक्ति में आधुनिकता के मूल्य को प्रस्तुत करने में लघु कथा एक सशक्त विधा के रूप में प्रतिष्ठित हुई है। लघु कथा आज की छटपटाहट व त्रासदी को सशक्त ढंग से अभिव्यक्ति देती है। डॉक्टर चिंतामणि उपाध्याय ने कहा है कि शब्द शिल्प की दृष्टि से गागर में सागर भरने को चरितार्थ करते हुए समास पद्धति को अपनाना लघु कथा की पहचान है। वास्तव में लघु कथा में भी कहानी के सभी गुण होते हैं। डॉक्टर राम नारायण उपाध्याय का कहना है कि अपनी बात को कहानी के संपूर्ण गुणों के साथ कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक प्रभावोत्पादक ढंग से कहना लघु कथा की विशेषता है। लघु कथा को समझने के लिए लघु कथा और कहानी के अंतर को समझना आवश्यक है। आपने कहानियाँ पढ़ी हैं तो लघु कथा में और कहानी में क्या अंतर है, इस सत्य को जान लेना परमावश्यक है। लघु कथा और कहानी दोनों ही कथात्मक विधाएँ हैं, परंतु दोनों में तात्विक अंतर होता है। कहानी में कथानक का आदि, मध्य और अंत होता है, उसमें घटनाओं की योजना की जाती है। कथानक में चरम विकास पाया जाता है, किंतु लघु कथा के लिए अनिवार्य नहीं है। कथा वस्तु के गठन अथवा चरित्र योजना का कहानी की तरह लघु कथा का ध्यान नहीं रहता। कहानी के समान वातावरण की योजना के लिए भी लघु कथा में कोई अवकाश नहीं होता। साथ ही लघु कथा में कथोपकथन के अनिवार्यता की जरूरत भी नहीं होती। जो संकेतात्मकता है, ये लघु कथा की महत्वपूर्ण शैली है, जो कहानी में कम देखने को मिलती है। लघु कथा की कुछ विशेषताएँ भी हैं, जैसे कथानक अत्यंत सूक्ष्म होता है, संक्षिप्तता लघु कथा की पहचान है। लघु कथा में एक दो पात्र संभव हैं और कहानियों में अनेक पात्र हो सकते हैं। लघु कथा की भाषा आम आदमी के बोलने और समझने की भाषा है। इसमें सहजता, रोचकता, पैनापन, प्रभावोत्पादकता, थोड़े में अधिक कहने की क्षमता का होना आवश्यक होता है।
आगे स्वाभाविकता, लघु कथाकार भोगे हुए यथार्थ का चित्रण करता है, जिससे वो बनावटी न हो। पात्रानुकूल भाषा के प्रयोग में ही लघु कथाकार की सफलता सन्निहित होती है। अगर पात्रानुकूल भाषा का प्रयोग नहीं हुआ तो लघु कथा प्रभावी नहीं होगी। लघु कथा की भाषा पात्रों के कथ्य के अनुसार परिवर्तित होती रहती है। और एक सबसे बड़ी विशेषता जो लघु कथा की है, वो है सपाट बयानी। माने यथार्थ अभिव्यक्ति ही लघु कथा है। सपाट बयानी में यथार्थ सहजतम, यथार्थ का सही प्रभाव सीधे सरल शब्दों में कहने पर पड़ेगा। इसीलिए लघु कथाकार लघु कथा लेखन में सपाट बयानी का प्रयोग करके जन सामान्य तक अपनी बात पहुंचाता है। बच्चों, जैसा आप जानते हैं कि मुहावरे और लोकोक्तियां किसी भी भाषा की यथार्थ निधि होती हैं। इनमें कम शब्दों में तीक्ष्ण अनुभूति की क्षमता होती है। मुहावरों और लोकोक्तियों के प्रयोग से लघु कथा जो है प्रभावी हो जाती है। लघु कथा में वर्णन का विस्तार न होकर संक्षेप में अपनी बात कही जाती है। कई बार तो आधी बात कहकर जानबूझकर लेखक जो है वो पाठक को सोचने को विवश कर देता है और छोड़ देता है, पाठक चिंतन करे और उसके आगे वो अपने कल्पना से सोच कर देखे कि आगे कौन सी घटना होगी, आगे क्या होगा। लघु कथा में भाषण से परहेज करना चाहिए। लघु कथाकार को चाहिए कि व्यंग्य को कटाक्ष का रूप देने का प्रयास करे ताकि लघु कथा हास्य हास्यास्पद या चुटकुला बनने से बची रहे। होता क्या है कि कभी-कभी चुटकुले को भी लघु कथा के रूप में लोग प्रस्तुत कर देते हैं, लेकिन वह सच्ची लघु कथा नहीं होगी। लघु कथा का अंत बहुत प्रभावशाली और विचारोत्तेजक, लघु कथा का अंत बहुत ही प्रभावशाली और विचारोत्तेजक होना चाहिए। शीर्षक का चुनाव बहुत सोच समझ कर करना चाहिए। शीर्षक को लघु कथा का द्वार माना गया है।
अब देखते हैं बच्चों कि लघु कथा के प्रकार कौन-कौन से हैं, कितने प्रकार की लघु कथाएं अभी तक लिखी गई हैं। वास्तव में इसके दो प्रमुख प्रकार हैं। एक तो दृष्टांत मूलक लघु कथाएं, इन कथाओं में किसी न किसी दृष्टांत के द्वारा कथ्य की अभिव्यक्ति की जाती है। और दूसरी है अनुभव मूलक लघु कथाएं, इनमें अपने अनुभव को मार्मिक भाव से प्रकट किया जाता है। बहुत सारे कथाकार, बहुत सारे लघु कथाकार हिंदी जगत में हुए हैं। यद्यप इसका सूत्रपात जो है पंचतंत्र से ही लोग मानते हैं, फिर धीरे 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 विकसित होते होते और गद्य की जितनी विधाएं हैं ये भारतेंदु युग से ही प्रारंभ होती हैं। इसके बाद 80 के दशक में बहुत श्रेष्ठ स्तरीय लघु कथाएं समाज के सामने आईं। वास्तव में ज्ञान प्रकाश विवेक के अतिरिक्त लघु कथा लेखकों में विष्णु प्रभाकर, श्री हरिशंकर परसाई, सतीश दुबे, रमेश बत्तरा, शोभा रस्तोगी, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, ये हमारे छत्तीसगढ़ के थे। इनकी जो झलमला लघु कथा है वह बहुत प्रसिद्ध हुई है। डॉक्टर स्वर्ण किरण, डॉक्टर महेंद्र ठाकुर, श्री गिरीश पंकज जो बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी हैं, तमाम विधाओं में इनने कलम चलाई है। इनकी, इनका जो लघु कथा संकलन है ईश्वर की प्रतीक्षा, और एक लघु कथा जो हार्ट अटैक है वो हिंदी संसार में बहुत चाही गई, बहुत प्रसिद्ध हुई। मीरा शलभ, मीरा शलभ जी की अंतर्मन की आग और भूख, यद्यप मीरा शलभ जी प्रमुख रूप से गीतकार हैं, पर इनकी दो लघु कथाएं अंतर्मन की आग और भूख ये बहुत प्रसिद्ध हुई है। डॉक्टर अंजना अनिल, प्रेम जन्मेजय, महेश दर्पण आदि का नाम बड़े आदर के साथ लिया जाता है। बच्चों आइए अब हम जेबकतरा लघु कथा को पढ़ते हैं, सुनते हैं और फिर इस पर चर्चा करते हैं। बस से उतरकर जेब में हाथ डाला, मैं चौंक पड़ा। जेब कट चुकी थी, जेब में था भी क्या? कुल नौ रुपए और एक खत जो मैंने माँ को लिखा था कि मेरी नौकरी छूट गई है, अभी पैसे नहीं भेज पाऊंगा। तीन दिनों से वह पोस्ट कार्ड जेब में पड़ा था, पोस्ट करने को मन ही नहीं कर रहा था। नौ रुपए जा चुके थे, यूँ नौ रुपए कोई बड़ी रकम नहीं थी, लेकिन जिसकी नौकरी छूट चुकी हो, उसके लिए नौ रुपए नौ सौ से कम नहीं होते। कुछ दिन गुजरे, माँ का खत मिला। पढ़ने से पूर्व मैं सहम गया। ज़रूर पैसे भेजने को लिखा होगा, लेकिन खत पढ़कर मैं हैरान हो गया। माँ ने लिखा था, बेटा, तेरा भेजा पचास रुपए का मनी ऑर्डर मिल गया है। तो कितना अच्छा है रे, पैसे भेजने में कभी लापरवाही नहीं बरतता। इसी उधेड़ बुन में लग गया कि आखिर माँ को मनी ऑर्डर किसने भेजा होगा। कुछ दिन बाद एक और पत्र मिला। चंद लाइनें थीं, आड़ी तिरछी लाइनें, बड़ी मुश्किल से खत पढ़ पाया। लिखा था, भाई नौ रुपए तुम्हारे और इकतालीस रुपए अपनी ओर से मिलाकर मैंने तुम्हारी माँ को मनी ऑर्डर भेज दिया है। फिक्र मत करना, माँ तो सबकी एक जैसी होती है, क्यों भूखी रहे तुम्हारा जेबकतरा। बच्चों, कहानी इतनी ही है। यह लघु कथा है, बहुत ही प्रभावी लघु कथा। और सवाल ये उठता है कि लेखक की माँ को जेब कतरे ने पैसे क्यों भेजे? बहुत ही संवेदनात्मक कहानी है ये। लेखक की माँ को जेब कतरे ने पैसे इसलिए भेजे क्योंकि उसने वह खत पढ़ लिया था जिसमें लेखक ने नौकरी छूट जाने के कारण पैसे न भेज पाने की बात लिखी थी। क्योंकि वो जो नौ रुपए जेब में पड़े थे उसके, उसी में वो खत भी पड़ा था। जब जेब कतरे ने जेब काटा तो काटने पर वो खत भी उसके हाथ लग गया। घर में सोचा होगा कि मेरी भी माँ इसी तरह से बूढ़ी है और माँ तो माँ होती है, चाहे वो किसी की भी माँ हो, और माँ को पैसे भेजना चाह रहा है लेकिन नहीं भेज पाया, तो भीतर से वह बहुत ही दहल सा गया, बहुत संवेदनशील हो गया। तो मतलब इसीलिए उसने माँ को पैसे भेज दिए।
जिसकी नौकरी छूट गई हो, उनके लिए नौ रुपये नौ सौ से कम नहीं होते। लेखक ने ऐसा क्यों कहा? बच्चों, जिसकी नौकरी छूट गई हो, उनके लिए नौ रुपये नौ सौ से कम नहीं होते, क्योंकि अर्थाभाव में, गरीबी में, संकट के समय में एक एक पैसे की कीमत होती है। आपने खुद महसूसा होगा, कहानी में नायक की जेब में नौ रुपए ही थे और वह भी पॉकेट कट गई, तो वह पूर्णतः लाचार हो गया। अब माँ के लिए अपने क्या भेजता। लेखक और जेब कतरे में आपको क्या समानताएं दिखाई देती हैं? लेखक और जेब कतरे में वास्तव में लेखक की नौकरी छूट गई थी और वो बेरोजगार हो गया था। जेब कतरा भी बेरोजगारी के कारण जीवन निर्वाह हेतु जेब काटता था। अतः इस पीड़ा से वो परिचित था कि गरीबी क्या होती है, बेरोजगारी क्या होती है, अर्थाभाव क्या होता है, पैसे की कमी क्या होती है। इसीलिए पैसे न होने की बात जानकर वह लेखक की मां को पैसे भेजता है, क्योंकि बेरोजगारी से परिवार को मिले अवसाद को वह पहचानता है, उसे इसका पूर्वानुभव है। यही दोनों में समानताएं हैं। अब बच्चों सोचो कि ये जेबकतरा कहानी पढ़ने के बाद उसके मन में कौन से भाव जागृत होते हैं, लिखिए। जेबकतरा कहानी पढ़ने के बाद मन में कौन से भाव जागृत होते हैं, इसको देखिए कैसे आप व्यक्त करेंगे। वास्तव में यही इस कहानी का प्रतिपाद्य भी है, उद्देश्य भी है। जेबकतरा कहानी मानवीय संवेदनाओं से युक्त कहानी है। वर्तमान समय में शिक्षित समाज में बढ़ती बेरोजगारी ने जिस अवसाद को जन्म दिया है, जिस पीड़ा को जन्म दिया है, जिस संत्रास को जन्म दिया है, वह हमारे मन को कहीं न कहीं गहरे तक छू लेती है। कहानी के माध्यम से लेखक ने समाज की इस समस्या की ओर ध्यानाकर्षण किया है। इस लघु कथा को पढ़ने के बाद आपको क्या लगता है कि कौन-कौन से काम गलत होते हैं? सोचिए। मानवीय मूल्यों से युक्त जीवन जीने की प्रेरणा लेकर हमें अपने व्यक्तित्व के विकास पर बल देना चाहिए। नैतिक व चारित्रिक पतन किसी भी स्वस्थ समाज का आधार नहीं हो सकता।
झूठ, बेईमानी, अराजकता, लालसा, ईर्ष्या इत्यादि जो ऐसे कारण हैं जो हमारे चरित्र का ह्रास तो करते ही हैं, साथ ही हमारी नैतिकता को भी दीमक की तरह चाट जाते हैं। इसीलिए हमें ऐसे काम नहीं करना चाहिए। अगर आपके पैसे खो जाए तो आपको कैसा लगेगा? अगर किसी के भी पैसे, आपके, हमारे, किसी के भी पैसे खो जाए और अर्थाभाव में हम चल रहे हों, बेरोजगार हों, तो निश्चित रूप से हमें बुरा लगेगा और दुख होगा। अब सवाल ये उठता है कि बेरोजगारी के कारण क्या हो सकते हैं? बच्चों, बेरोजगारी के जो कारण हैं, रोजगार के अवसरों का यथोचित लाभ न मिल पाना, और दूसरा है अशिक्षा, जागरूकता में कमी, कुंठित भावनाओं का शिकार होना, कौशल या दक्षता का विकसित न होना, बढ़ती महत्वाकांक्षा, बेरोजगारी दूर करने के शासकीय प्रयासों का सफल न हो पाना, अनेक ऐसे कारण हैं जिनके कारण ये बेरोजगारी निरंतर दिन दूनी रात चौगुनी बढ़ती जा रही।